If you have to utter any kind of sound without
अगर आपको किसी भी किस्म की आवाज़ निकालनी हो, जीभ का इस्तेमाल किए बिना, तो आप कौन कौन सी आवाज़ें निकाल सकते हैं? मैं चाहता हूँ कि आप कोशिश करें और देखें।
Uh, yes, for sure you can do uh,
हाँ, आप निश्चित रूप से आ का उच्चारण कर सकते हैं।
oh, possible.
हो सकता है।
Hmm, yes, possible.
हाँ, हो सकता है। और क्या?
Suppose you did not have a tongue,
मान लीजिए आपके पास जीभ नहीं होती, तो आप कौन सी आवाज़ें निकाल सकते थे? आप आ कर सकते हैं, आप ऊ कर सकते हैं, आप म कर सकते हैं।
you can do
किसी दूसरी आवाज़ की कोशिश कीजिए। कोई इंसान जो बोल नहीं सकता, एक गूँगा व्यक्ति जो बोल नहीं सकता, वो किस तरह की आवाज़ें निकालता है?
Ah, O, mm,
क्योंकि इन तीन आवाज़ों को निकालने के लिए जीभ की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप अपनी जीभ निकाल दें तो आप सिर्फ़ तीन आवाज़ें निकाल पाते हैं।
ah, O, mm. You're using the tongue,
आप जीभ का इस्तेमाल करके, जीभ को अपने मुँह में अलग अलग जगह रखकर, आप इन तीन ध्वनियों को मिलाकर अलग अलग तरह की आवाज़ें निकाल रहे हैं। अगर आप कलर टेलीविज़न के बारे में कुछ जानते हैं
you would know there are only
तो आपको पता होगा कि उसमें सिर्फ़ तीन मौलिक रंग होते हैं। इन तीन रंगों के इस्तेमाल से ही आपको ट्यूब पर हर संभव रंग दिखाई देता है। इसी तरह सिर्फ़ तीन बुनियादी ध्वनियाँ होती हैं। इन्हीं तीन ध्वनियों का इस्तेमाल करके आप इन तमाम ध्वनियों को पैदा कर रहे हैं।
the tongue is just helping you to
आपकी जीभ इन तीन आवाजों को कई जटिल तरीकों से मिलाने में आपकी मदद कर रही है। अब इन तीन ध्वनियों, आ, उ और म को मौलिक ध्वनियाँ, ब्रह्मांडीय ध्वनियाँ या यूनिवर्सल साउंड्स कहा गया है, क्योंकि ये तीन ध्वनियाँ ही आपके द्वारा बोली जाने वाली बाकी सभी ध्वनियों का आधार हैं। अगर आप इन तीन ध्वनियों का एक साथ उच्चारण करते हैं तो आपको क्या मिलेगा? यह ओ नहीं है।
Um, so these are the
तो ये तीन ध्वनियाँ ही बुनियादी हैं,
which
जो आपके द्वारा निकाली जाने वाली दूसरी हर आवाज़ का आधार है। तो ओम को यूनिवर्सल साउंड या सृष्टि की मौलिक ध्वनि की तरह जाना जाता है।
if this is true, how come
अगर यह सच है तो कैसे कोई खास धर्म ही इसे अपने ब्रांड के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है और कहीं भी और इसके बारे में ज्ञान नहीं है?
Only a certain religion as a else
यह सच नहीं है। जहाँ कहीं भी एक आत्मज्ञानी महात्मा मौजूद हैं, वहाँ ओम की ध्वनि होगी ही। उदाहरण के लिए, क्रिश्चियनिटी या ईसाई धर्म का जन्म जेरूसलम में हुआ, जहाँ उस समय की भाषा अरमाइक थी। अरमाइक भाषा में कुछ खास तरह का असर है, जिसमें म की ध्वनि ज़्यादा मौजूद है। तो ईसाई धर्म में आज वो हर चीज़ के अंत में, वो चाहे कोई भी प्रार्थना करें, उसके अंत में वो हमेशा आमेन कहते हैं। अगर आप वेटिकन में आमेन कहने के तरीके पर गौर करें तो वो हमेशा कहते हैं,
Amen.
आप एन निकाल लें और फिर आमेन कहें।
Um, oh.
अगर आप इसे समझना चाहते हैं तो ऐसा ही एक असर आप तमिल भाषा में देख सकते हैं। अब मिसाल के लिए राम को ही ले लीजिए। आप जानते ही हैं कि उनका जन्म अयोध्या में हुआ था। वो नीचे दक्षिण की ओर आए। जब वो दक्षिण की ओर आए, जब राम ने आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में प्रवेश किया तो लोगों ने उन्हें रामा कहा। फिर जब उन्होंने तमिलनाडु की सीमा पार की तो लोग उन्हें रामन कहने लगे। अगर कृष्ण तमिलनाडु आते हैं तो आप क्या करेंगे? कृष्णन। अगर अर्जुन तमिलनाडु आते हैं तो आप क्या करते हैं? अर्जुनन। अगर भीम तमिलनाडु आते हैं तो आप क्या करते हैं? भीमन। जो भी तमिलनाडु की सीमा के अंदर आता है उसे अन्निफाइड कर दिया जाता है।
This
इस अन का प्रभाव तमिल भाषा में अरमाइक के मुकाबले ज़्यादा है।
Amen
आप एन निकाल दें तो यह सिर्फ़ ओम रह जाएगा। आज यह आमेन अमेरिका पहुँच गए और बन गया है।
become amen.
ये संस्कृति और भाषा से आए डिस्टॉर्शंस हैं।
Islam born also in the same region, under the same cultural and language influences,
इस्लाम भी उसी इलाके में पैदा हुआ, उसी संस्कृति और भाषा के प्रभाव में। वो कहते हैं अमीन। इसमें से एन निकाल दीजिए और अमीन बोलिए।
take away N and say Ameen. Um, oh, it's the same sound.
ये तो वही ध्वनि है, क्योंकि जहाँ कहीं भी इंसान खुद अपनी प्रकृति से मौन हुआ है,
By his own nature,
स्कूल टीचर वाला मौन नहीं, कानों में ईयरप्लग लगाने वाला मौन नहीं। अगर आप खुद ब खुद अपनी प्रकृति से मौन हो जाते हैं तो आपके शरीर में ओम की ध्वनि गूंजने लगती है,
Because the root sound
क्योंकि आपके भौतिक अस्तित्व की बुनियादी ध्वनि ओम है। जब ओम की ध्वनि गूंजती है तो यह नाभि के ठीक नीचे से शुरू होकर आपकी नाक के सिरे पर खत्म होती है। यह गूंज बस अपने आप होगी। तो जहाँ कहीं भी एक इंसान अपने आप सचमुच शांत होकर अपने भीतर परम शांति के साथ बैठा, वो हमेशा ओम ध्वनि के प्रति जागरूक हुआ है।
he always, when he
जब उसने इस ध्वनि को आगे हस्तांतरित किया तो समय के साथ भाषा और संस्कृति के असर से यह विकृत हो गई।
even in India,
यहाँ तक कि भारत में भी आम बन गया है ओम। यह ओम नहीं है। आप अपना मुँह खोलिए और आ कहिए, फिर धीरे से अपना मुँह बंद कीजिए, यह ऊ बन जाता है, और फिर इसे बंद कीजिए, यह हम्म बन जाता है। आम ध्वनि में अनगिनत फायदे छिपे हुए हैं। आज भी अगर हमारे पास कोई मानसिक तौर पर परेशान इंसान आता है तो उसे सबसे पहले आम का जाप करने को कहा जाता है। पहले आप कुछ हफ्तों तक इसे करते हैं, आप शांत और स्थिर हो जाते हैं, फिर हम दूसरे पहलुओं पर जाते हैं। मैं आपको ऐसे सैकड़ों लोग दिखा सकता हूँ
for whom
जिनके लिए मेडिकल विज्ञान के आधार पर यह माना जाता था कि उन्हें जिंदगी भर मनोरोग से जुड़ी दवाएँ खानी पड़ेंगी, लेकिन वो लोग दवाओं से पूरी तरह से छुटकारा पा सके सिर्फ आम का जाप करके।
if you are suffering from
अगर आप बहुत ज्यादा डर, विकृत सपनों, खराब सपनों, नाइटमेयर्स, अस्थिर दिमाग और अस्थिर शरीर से परेशान हैं, अगर आपके शरीर की सामान्य प्रकृति कमजोर है और आप अक्सर बीमार पड़ते रहते हैं,
particularly children, if…
खासकर बच्चे, अगर उनमें अटेंशन डिसऑर्डर्स हैं, तो रोजाना कुछ मिनटों के लिए आम का जाप करने से आपको जबरदस्त फर्क महसूस होगा।
If you have problems,
अगर आपको ऐसी समस्याएँ हैं कि आप जीवन में कोई भी काम एक संकल्प के साथ नहीं कर पाते हैं, तो रोज कुछ देर के लिए आम का जाप करना आपके लिए सचमुच रूपांतरण लाने वाला होगा। दो हफ्तों में ही आप अपने काम करने के तरीके में जबरदस्त फर्क महसूस कर सकते हैं,
within a couple because this is the basic
क्योंकि यह आपके भौतिक अस्तित्व की बुनियादी ध्वनि है।